Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज के इस महत्वपूर्ण लेक्चर में डिस्कस करेंगे 15 मई 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन। आप इस लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। आज का पहला क्वेश्चन है, सीबीआई के नए डायरेक्टर कौन बने हैं? तो सीबीआई के नए डायरेक्टर बने हैं प्रवीण सूद। कौन बने हैं दोस्तों? प्रवीण सूद। तो कर्नाटक के डीजीपी प्रवीण सूद को सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन यानी सीबीआई का नया डायरेक्टर नियुक्त किया गया है। वह 1986 बैच के आईपीएस ऑफिसर हैं और उन्हें दो साल के लिए सीबीआई का डायरेक्टर नियुक्त किया गया है। वर्तमान में डायरेक्टर कौन है? सुबोध कुमार जायसवाल, जिनका कार्यकाल 25 मई को समाप्त हो रहा है। और ऐसा कहा जा रहा है कि जो प्रवीण सूद हैं वो इसी दिन अपना कार्यभार संभाल सकते हैं। सीबीआई की बात करें तो सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन इसका फुल फॉर्म होता है। इसकी स्थापना उन्नीस में हुई थी और यह भारत सरकार की प्रमुख जांच एजेंसी है और यह आपराधिक और राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़े हुए मामलों की जांच करती है। इसके अलावा यह कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग के अधीन काम करती है। गुप्तचर एवं जांच एजेंसियों के प्रमुख डिस्कस करते हैं तो केंद्रीय सतर्कता आयुक्त वर्तमान में कौन है? प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? यशवर्धन कुमार सिन्हा। इंटेलिजेंस ब्यूरो के निदेशक कौन है? Tapan Kumar Dheka. Research and analysis wing के प्रमुख कौन है? सामंत कुमार गोयल। राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी एनआईए के महानिदेशक कौन है? दिनकर गुप्ता। ईडी के निदेशक कौन है? संजय कुमार मिश्रा। इसके अलावा नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी एनसीबी के महानिदेशक कौन है? सत्यनारायण प्रधान। आप इस लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक देखिएगा। लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबा लें जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसको यूनेस्को की विश्व विरासत सूची की अस्थायी सूची में जोड़ने की सिफारिश की गई है? तो अभी हाल ही में शांति निकेतन को विश्व विरासत स्थल की जो सूची होती है यूनेस्को की, उसकी अस्थायी सूची में जोड़ने की सिफारिश की गई है। तो यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तों, ये है शांति निकेतन जिसकी स्थापना गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर जी के द्वारा की गई थी। तो पश्चिम बंगाल के शांति निकेतन को यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल करने की सिफारिश की गई है। शांति निकेतन की स्थापना नोबेल पुरस्कार विजेता रविन्द्रनाथ टैगोर ने की थी। दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में यह बताना है कि रविन्द्रनाथ टैगोर को किस वर्ष नोबेल पुरस्कार मिला था और किस रचना के लिए उन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था। तो ये जानकारी आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। शांति निकेतन याद रखिएगा, ये पश्चिम बंगाल में स्थित है। यदि शांति निकेतन को चुना जाता है दोस्तों तो यह यूनेस्को की सूची में जगह बनाने वाला पश्चिम बंगाल का दूसरा सांस्कृतिक प्रतीक होगा। इससे पहले साल 2021 में कोलकाता में जो दुर्गा पूजा होती है उसको यूनेस्को द्वारा मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की सूची में शामिल किया गया है।
बात कर लेते हैं यूनेस्को की, तो यूनेस्को को बोला जाता है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, जिसकी स्थापना 16 नवंबर 1945 को हुई थी और यूनेस्को संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है। हेडक्वार्टर इसका पेरिस में है और पेरिस जो है फ्रांस की राजधानी है। दोस्तों, इसके विश्व में 50 से अधिक क्षेत्रीय कार्यालय हैं। सदस्य देश 193 है। इसका उद्देश्य सभी के लिए गुणवत्तापूर्ण शिक्षा और उन्हें उम्र भर सीखने के लिए प्रेरित करना है। वर्तमान में भारत में कुल 40 यूनेस्को विश्व विरासत स्थल हैं, जिसमें 7 प्राकृतिक हैं, 32 सांस्कृतिक हैं और एक मिश्रित स्थल है। भारत का उनतालीसवां विश्व धरोहर स्थल कौन है दोस्तों? याद रखिएगा, विरासत, विश्व विरासत स्थल है उनतालीसवां, वो है कालेश्वर या रामप्पा मंदिर जो कि तेलंगाना में है। और भारत का 40वां विश्व विरासत धरोहर स्थल है हड़प्पा सभ्यता का धोलावीरा जो कि गुजरात में स्थित है। महाराष्ट्र राज्य में सबसे ज्यादा यूनेस्को विश्व विरासत स्थल हैं। महाराष्ट्र में 5 यूनेस्को साइट हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञानवापी मस्जिद कहाँ स्थित है जिसमें स्थित शिवलिंग की कार्बन डेटिंग की जाएगी? आंसर है इसका वाराणसी। दोस्तों, अभी हाल ही में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को वाराणसी में जो ज्ञानवापी मस्जिद है उसके अंदर जो शिवलिंग है उसकी कार्बन डेटिंग परीक्षण करने का आदेश दिया है। अदालत का यह जो आदेश आया है वो हिंदू कार्यकर्ताओं के एक समूह के द्वारा दायर की गई याचिका के जवाब में आया है, जिसमें यह दावा किया गया था कि मस्जिद एक हिंदू मंदिर के स्थान पर बनाई गई है। तो दोस्तों, इसी मामले की सुनवाई करते हुए इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एएसआई को यह आदेश दिया है कि जो शिवलिंग है उसकी वो कार्बन डेटिंग करे। दोस्तों, कार्बन डेटिंग के माध्यम से किसी भी पदार्थ की आयु का पता चलता है कि यानी यह पदार्थ कितना पुराना है, इसकी आयु कितनी है, और इस कार्बन डेटिंग में कार्बन 14 का उपयोग किया जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट कर लीजिएगा। बात करते हैं आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की यानी एएसआई की या भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की। तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण एक भारत की एजेंसी है जो पुरातात्विक अनुसंधान और देश में जो सांस्कृतिक स्मारक हैं उनका संरक्षण करने का काम करता है। इसकी स्थापना 1861 में अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा की गई थी, जो कि इसके पहले महानिदेशक भी बने थे। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और वर्तमान महानिदेशक कौन है? वी विद्यावती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रवासी पक्षी दिवस 2023 कब मनाया गया है? आंसर होगा यह 13 मई को मनाया गया है। दोस्तों, प्रवासी पक्षियों के संरक्षण पर ध्यान केंद्रित करने के लिए 13 मई को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस 2023 मनाया गया है। यहाँ पर दोस्तों हम मेंशन कर रहे हैं 2023 की। इसका मतलब ये है कि हर साल 13 मई को नहीं मनाया जाता है यह दिवस, ये 2023 में 13 मई को मनाया गया है। दोस्तों, विश्व प्रवासी पक्षी दिवस एक साल में दो बार मनाया जाता है।
एक मनाया जाता है मई के दूसरे शनिवार को और दूसरा मनाया जाता है अक्टूबर के दूसरे शनिवार को, ठीक है। तो मई का दूसरा शनिवार 13 मई को था, इसलिए यह दिवस मनाया गया है 13 मई को। विश्व प्रवासी पक्षी दिवस पहली बार 2006 में मनाया गया था और अब यह 100 से अधिक देशों में मनाया जाता है। भारत में हर साल पक्षियों की लगभग दो सौ उनतीस प्रजातियां आती हैं प्रवासी पक्षी के रूप में। हाल ही में मनाए गए कुछ प्रमुख दिवस डिस्कस करते हैं, जैसे पादप स्वास्थ्य का अंतर्राष्ट्रीय दिवस 12 मई को, अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस 12 मई को, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस 11 मई को, विश्व थैलेसीमिया दिवस 8 मई को, विश्व रेड क्रॉस दिवस 8 मई को, विश्व एथलेटिक्स दिवस 7 मई को और विश्व हाथ स्वच्छता दिवस 5 मई को मनाया जाता है। अब इनमें से दोस्तों हमने कुछ दिवस डिस्कस नहीं किए हैं, तो जो भी दिवस हमने डिस्कस नहीं किए हैं, जिनको हमने Current Affairs में आपको पढ़ाया है, तो वो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईएसएसएफ विश्व कप 2023 में हृदय हजारिका और नैन्सी मंदोत्रा ने कौन सा मेडल जीता है? तो दोस्तों इन दोनों लोगों ने सिल्वर मेडल जीता है। तो भारतीय निशानेबाज हृदय हजारिका और नैन्सी मंदोत्रा ने अजरबैजान के बाकू में आईएसएसएफ विश्व कप 2023 में 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में सिल्वर मेडल हासिल किया है। यहां पर बात आई है आईएसएसएफ की, तो इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन। इसकी स्थापना 1907 में की, की गई थी। म्यूनिख जर्मनी में इसका मुख्यालय है। इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं लुसियानो रॉसी और यह ओलंपिक शूटिंग इवेंट के लिए गवर्निंग बॉडी के रूप में काम करता है। दोस्तों स्पोर्ट्स से रिलेटेड Current Affairs को डिस्कस करते हैं। तो अभी हाल ही में फखर जमान जो और नारुमोल चायवाई जो हैं वो ICC player of the month बने हैं अप्रैल 2023 के लिए। अर्जेंटीना के लियोनेल मेसी ने जीता है अभी हाल ही में Laureus sportsman of the year का अवार्ड 2023 का। मैक्स वेरस्टैपेन ने मियामी ग्रैंड प्रिक्स 2023 का खिताब जीता है। बाबर आजम वनडे क्रिकेट में सबसे तेज 5000 रन बनाने वाले बल्लेबाज बने हैं। नीरज चोपड़ा ने डायमंड लीग 2023 का खिताब अभी हाल ही में जीता है, अठासी दशमलव छह सात मीटर का भाला फेंककर। ओडिशा ने भारतीय हॉकी टीम के स्पॉन्सरशिप को 2033 तक बढ़ा दिया है, यानी कि जो ओडिशा है वो भारतीय हॉकी टीम के स्पॉन्सर के रूप में 2033 तक काम करेगा। डिंग लिरेन चाइना के पहले विश्व शतरंज चैंपियन बने हैं। अंडर 20 विश्व कप की मेजबानी इंडोनेशिया की जगह अब कौन करेगा? अर्जेंटीना करेगा। तो ये स्पोर्ट्स से रिलेटेड Current Affairs से नोट कर सकते हैं आप इन्हें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बंदरगाह को सागर श्रेष्ठ पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा?
आंसर हो जाएगा कोचीन बंदरगाह को। तो कोचीन पोर्ट को समुद्री क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने के लिए जहाजरानी मंत्रालय के द्वारा 2023 के लिए प्रतिष्ठित सागर श्रेष्ठ पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि जहाजरानी मंत्रालय के वर्तमान में मंत्री कौन है। हाल ही में प्रदान किए गए कुछ प्रमुख पुरस्कार डिस्कस करते हैं। तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने अभी हाल ही में सैंतीस वीरता पुरस्कार प्रदान किए हैं। मीरा सयाल को लंदन में बाप्टा फेलोशिप दी जाएगी। रूसी लेखिका मारिया स्टेपानोवा को लीपजिंग पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। सोनम वांगचुक को संतोकबा मानवतावादी पुरस्कार से अभी हाल ही में सम्मानित किया गया है। आशा भोसले जी को लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार दिया गया है। मैलकम आदिशेषिया पुरस्कार 2023 उत्साह पटनायक को दिया गया है। राज सुब्रमण्यम को अभी हाल ही में प्रवासी भारतीय सम्मान मिला है। नंदिनी गुप्ता ने फेमिना मिस इंडिया 2023 का खिताब अभी हाल ही में जीता है। कुमार मंगलम बिरला को businessman leader of the decade पुरस्कार अभी हाल ही में प्रदान किया गया है। डॉक्टर नित्या अब्राहम को युवा यूरोलॉजिस्ट पुरस्कार मिला है। कहां मिला है? अमेरिका में। यूक्रेन के राष्ट्रपति को अभी हाल ही में पोलैंड का शीर्ष पुरस्कार मिला है। नवीन जिंदल को टेक्सास विश्वविद्यालय के द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इसके अलावा कश्मीर की आलिया मीर को वन्यजीव संरक्षण पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। तो इस प्रकार से दोस्तों अभी हाल ही में प्रदान किए गए सभी पुरस्कारों को एक बार रिवाइज कर लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन नेवी में अभी हाल ही में शामिल किए गए वॉरशिप आईएनएस मोरमुगाओ से किस मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है? तो दोस्तों जो वॉरशिप है आईएनएस मोरमुगाओ, तो उससे अभी हाल ही में ब्रह्मोस मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है। तो इंडियन नेवी में शामिल किए गए नए वॉरशिप आईएनएस मोरमुगाओ से ब्रह्मोस मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है। और आईएनएस मोरमुगाओ की बात करें तो इंडियन नेवी के वॉरशिप डिजाइन ब्यूरो ने इसे डिजाइन किया था और यह हथियारों से लैस दुनिया का सबसे आधुनिक मिसाइल कैरियर है। और दोस्तों मोरमुगाओ एक स्टेल्थ गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर है जिसका 75% हिस्सा भारत में ही बनाया गया है। ठीक है, और इसे पिछले साल यानी 2022 में इंडियन नेवी में शामिल किया गया था। बात करते हैं ब्रह्मोस मिसाइल की, तो दोस्तों इसे रसिया और इंडिया दोनों मिलकर के बनाते हैं। ब्रह्मोस को लेकर उन्नीस में भारत और रसिया के बीच में समझौता हुआ था। भारतीय सेना को 2007 में पहली बार ब्रह्मोस मिसाइल मिली थी। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी है ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गीता राव गुप्ता को किस देश में महिला संबंधी मुद्दों के लिए एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? अमेरिका में नियुक्त किया गया है। भारतीय मूल की अमेरिकी नागरिक हैं गीता राव गुप्ता, तो उन्हें अमेरिकी विदेश विभाग ने महिला संबंधी मुद्दों के लिए अपना एम्बेसडर नियुक्त किया है, यानी दूत बनाया है।
अमेरिका से रिलेटेड कुछ Current Affairs डिस्कस करते हैं। तो अभी हाल ही में न्यूयॉर्क स्टेट में, यानी अमेरिका का जो न्यूयॉर्क स्टेट है उसमें यह फैसला लिया गया है कि जो नई इमारतें होंगी उसमें गैस स्टोव और जीवाश्म ईंधन का उपयोग नहीं किया जाएगा। तो यह एक कानून बनाया गया है वहां पर और इस कानून को अभी हाल ही में मंजूरी दी गई है और न्यूयॉर्क ऐसा करने वाला पहला अमेरिकी राज्य बना है। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन की टीम में एक इंडियन अमेरिकन नीरा टंडन को घरेलू नीति सलाहकार के रूप में अभी हाल ही में नियुक्त किया गया है। अमेरिका वित्त वर्ष 2022-23 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार बना है। चीन इस मामले में दूसरे नंबर पर है। अमेरिका का जो जॉर्जिया स्टेट है वो हिंदू फोबिया के खिलाफ प्रस्ताव पास करने वाला अमेरिका का पहला राज्य बना है। अभी हाल ही में अमेरिका ने मैकमोहन रेखा को एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा के रूप में मान्यता दी है। भारतीय अमेरिकी महिला न्यायाधीश तेजल मेहता को अमेरिका की एक जिला अदालत का पहला न्यायाधीश नॉमिनेट किया गया है और अमेरिका ने अभी हाल ही में एरिक गारसेटी को भारत में अपना राजदूत नियुक्त किया है। अब दोस्तों आप ये बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि भारत के अमेरिका में राजदूत कौन है, तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री अन्न उत्सव किस राज्य में शुरू हुआ है? तो अभी हाल ही में उत्तराखंड में श्री अन्न उत्सव शुरू हुआ है। दोस्तों उत्तराखंड में श्री अन्न महोत्सव उत्तराखंड की राजधानी देहरादून में शुरू हुआ है और इसका उद्देश्य है कि जो मोटे अनाज हैं उनका स्वास्थ्य में किस प्रकार से लाभ होता है, इसके प्रति लोगों को अवगत कराना, उसके बारे में जान-, जानकारी देना। याद रखिएगा 2023 को मोटे अनाज का वर्ष भी घोषित किया गया है यूनाइटेड नेशन के द्वारा। उत्तराखंड से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं। तो उत्तराखंड के हल्द्वानी में खेल विश्वविद्यालय खोला जाएगा, यह अभी सीएम ने घोषणा की थी। उत्तराखंड के देवस्थल में एशिया का सबसे बड़ा लिक्विड मिरर टेलीस्कोप स्थापित किया गया है। उत्तराखंड रेशम उत्पादकों के लिए बीमा योजना शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बना है। उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर पुष्कर सिंह धामी ने एकल महिलाओं के लिए स्वरोजगार योजना शुरू करने की अभी हाल ही में घोषणा की है। गणतंत्र दिवस समारोह 2023 में उत्तराखंड की झांकी ने पहला स्थान अभी हाल ही में हासिल किया था। उत्तराखंड की राजधानी देहरादून और गैरसैंण है। राज्यपाल हैं गुरमीत सिंह और मुख्यमंत्री हैं पुष्कर सिंह धामी जो कि बीजेपी पार्टी के हैं। और इसकी स्थापना 9 नवंबर साल 2000 को हुई थी उत्तर प्रदेश से और यहाँ पर अन्नकूट महोत्सव और हरेला उत्सव भी मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने समलैंगिकता को अपराध की श्रेणी से मुक्त किया है? तो श्रीलंका ने अभी हाल ही में समलैंगिकता को अपराध की श्रेणी से मुक्त किया है। तो श्रीलंका के सर्वोच्च न्यायालय ने समलैंगिकता को अपराध की श्रेणी से मुक्त कर दिया है।
इसके अलावा संसद के स्पीकर के अनुसार समलैंगिकता को अपराध की श्रेणी से बाहर करने की मांग करने वाले एक विधेयक को मंजूरी भी दी गई है। अभी क्या है वर्तमान में कि जो कानून है वहां पर श्रीलंका में, उसके तहत समलैंगिकता पर कारावास और जुर्माना दंडनीय है, यानी कि अगर समलैंगिकता में कोई दोषी पाया जाता है तो उसको कारावास और जुर्माना देना पड़ेगा। लेकिन कार्यकर्ताओं के द्वारा वहां पर लंबे समय से अभियान चलाया जा रहा है कि इस कानून को खत्म किया जाए। तो अब सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये कहा गया है, ये फैसला सुनाया गया है कि जो समलैंगिकता है उसको अपराध की श्रेणी से मुक्त किया जा रहा है। दोस्तों अब हम कल के Current Affairs को रिवाइज करेंगे, फिर जनरल नॉलेज के पिटारे को डिस्कस करेंगे और लास्ट में पूछेंगे एक क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो कल का पहला क्वेश्चन था, कौन सा विमान वायुसेना में शामिल होगा जिसका ट्रायल स्पेन में हुआ है? तो सी दो सौ पंचानबे। भारत की पहली पॉड टैक्सी किस राज्य में शुरू होगी? उत्तर प्रदेश में। पादप स्वास्थ्य का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? 12 मई को। एमपॉक्स की किसने वैश्विक आपातकाल की स्थिति को समाप्त किया है? डब्ल्यू एच ओ ने। इंटरनेशनल म्यूजियम एक्सपो 2023 कहां आयोजित किया जाएगा? नई दिल्ली में। आईपीएल इतिहास का सबसे तेज अर्धशतक किसने लगाया है? यशस्वी जायसवाल ने। गुची ब्रांड की पहली इंडियन ग्लोबल एम्बेसडर कौन बनी है? Alia Bhatt. E filing 2.0 software किसने लॉन्च किया है? डी वाई चंद्रचूड़ ने। All India football federation grass roots day कब मनाया जाएगा? 23 जून को। हाल ही में इंडो थाई कॉर्पोरेट का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया है? तो 35वां संस्करण आयोजित किया गया है। आज के जनरल नॉलेज के पिटारे में हम सामाजिक सुधार अधिनियम डिस्कस करेंगे कि कौन सा अधिनियम कब आया है और किसके समय पर आया है। जैसे शिशु वध प्रतिबंध वेलेजली के समय पर आया था सत्रह से 1805 तक, इसमें शिशु हत्या पर प्रतिबंध लगाया गया था। इस प्रकार के क्वेश्चन जो हैं हिस्ट्री में पूछे जाते हैं, तो आप इन्हें नोट भी कर सकते हैं। सती प्रथा पर प्रतिबंध विलियम बैटिंग के समय पर आया था और अठारह सौ उनतीस में आया था। सती प्रथा पर इसमें प्रतिबंध लगाया गया था। दास प्रथा पर प्रतिबंध एलन बरो के समय पर आया था 1843 में और 1833 के चार्टर अधिनियम के द्वारा 1845 में दासता को प्रतिबंधित किया गया था। हिंदू विधवा पुनर्विवाह लॉर्ड कैनिंग के समय पर आया था 1856 में और विधवा विवाह की इसमें अनुमति दी गई थी। Native marriage act Northbrook के समय पर आया था 1872 में, इसमें अंतरजातीय विवाह की बात की गई थी। एज ऑफ कंसेंट ये एक्ट लैंस डाउन के समय पर आया था अठारह सौ इक्यानवे में, इसमें लड़की के विवाह की जो आयु है वो 12 वर्ष निर्धारित की गई थी। तो ये सामाजिक सुधार से रिलेटेड अधिनियम है, इन्हें आप नोट कर लीजिएगा।
अब पूछा जा रहा है आपसे एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। सीबीआई के नए डायरेक्टर कौन बने हैं? जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। PDF डाउनलोड कर लें ऐप या फिर टेलीग्राम चैनल से, लिंक सभी का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। दोस्तों इस लेक्चर को सभी को आप शेयर करें और पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।